भाई मतलब हज़ार ग्यारह सौ के अंदर है ना उन्होंने आर जी बी दे दी, पोले पोले क्वेश्चन दे दिए, सब कुछ दे दिया जितना एक ब्रांड को देना चाहिए। कॉस्ट कटिंग नहीं कर रखी भाई बिल्कुल भी। तो भाई इस वीडियो में है ना मैं unboxing and review करने वाला हूँ नाइथो ब्रांड के इस Titan Pro 7.1 gaming headset की। लास्ट है ना मैंने एक महीने पहले यार स्ट्रीम किया था, वहाँ पर भाई साहब एक व्यूअर का कमेंट आया था कि ऋषभ भाई इस वाले headphone को यार टेस्ट करो, हज़ार ग्यारह सौ रुपये के प्राइस में ना अमेजन पे शो हो रहा था उस टाइम। मैंने ऑनलाइन स्ट्रीम पे ही मतलब खोल लिया इस headphone को अमेजन के अंदर और देखा भाई सच में मतलब प्राइस के हिसाब से लग रहा था कि भाई प्रोडक्ट है ना वर्थ ही होगा, तो बस यार मंगवा लिया। पिछले है ना पाँच छः दिनों से मैं अपने सेकंड गेमिंग चैनल पर है ना इसी के थ्रू यार स्ट्रीम कर रहा हूँ, valorant खेल रहा हूँ। कैसी डायरेक्शनल साउंड मुझे सुनाई दी, क्या मेरा एक्सपीरियंस रहा, लाइव रिएक्शन देखना है तो भाई स्ट्रीम का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे देगा, सब कुछ मतलब जा करके देख सकते हो। और एक यार मुझे इसमें थोड़ी सी है ना कमी भी लगी है, हो सकता है वो पूरा ना गेम चेंज कर दे, तो वीडियो को एंड तक देखना, बीच में स्किप बिल्कुल भी मत करना। लाइक Subscribe स्वाद अनुसार कर देना। Welcome guys, this is Rishabh, let's start. तो भाई आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की है ना पैकेजिंग में ये रैप होकर के ये जो headphone है देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इसका जो एम आर पी है ना कंपनी ने मेंशन कर रखा है थ्री ट्रिपल नाइन, यानी कि लगभग चार हज़ार रुपये। लेकिन भाई ये मात्र है ना हज़ार ग्यारह सौ में मिल जाएगा। इसकी तीन कलर वेरिएंट अवेलेबल है, आगे बताऊंगा उसके बारे में। फटाफट से ना हम इस रैपिंग से इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके के ना ब्लैक कलर के लेबलिंग यहाँ पर इन्होंने कर रखी है। और मेन मेन जो हाईलाइट्स है ना seven point one surround sound, fifty M M के ड्राइवर्स, आगे करेंगे डिटेल में बातचीत। फटाफट से भाई डब्बा खोल लेते हैं और देखते हैं क्या क्या माल मसाला हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। तो भाई डब्बा ओपन करते साथ ही है ना सबसे ऊपर हमें हमारा headphone देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इसके नीचे हमें ना ये यूजर मैनुअल कुछ पेपर वर्क वगैरह दिया गया है, एक बार इसको देख लेते हैं क्या क्या माल मसाला यहाँ पर दिया गया है। और कुछ काम का भी है, ये ऐसे ही मतलब यार पेड़ वेड़ काट के ये लोग पेपर वेपर छाप रहे हैं। यहाँ पर हमें दो या तीन नाइथो के स्टिकर्स मिल जाते हैं जो कि भाई के स्टिकर्स की कलेक्शन में ऐड होने वाला है। यहाँ पर एक ये ब्लैक कलर का कुछ इन्होंने वार्निंग सा या आफ्टर सेल सर्विस के बारे में बातचीत कर रखी है और थोड़ा बहुत है ना पेपर वर्क दे रखा है, मैंने यार रीड कर लिया, कुछ है ना खास इसमें मुझे मिला नहीं, तो सब कुछ है ना साइड में पटक देते हैं। और फाइनली है ना headphone की बातचीत कर लेते हैं। ये ब्लैक कलर वाला वेरिएंट है, इसके अलावा है ना भाई ब्लू रेड कलर के कुशन वाला वेरिएंट और अवेलेबल था। मैं वो खरीदने की सोच रहा था review के लिए, लेकिन है ना उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा कर रखा था क्योंकि वो रंग बिरंगा था, तो यार कंपनी की है ना स्ट्रेटेजी रहती है, तो मेरे को तो खाली टेस्ट करना था, review करना था। मैंने कहा चलो भाई पैसे बचा लेते हैं, ब्लैक वाला ही मंगवा लिया भाई ने इसलिए। हाँ, वैसे मैं औरों की भी है ना लिंक नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक कर लेना एक बार। अगर मैं बात करूँ अब headphone की, सबसे पहले है ना वेट की, तो आप देख सकते हो लगभग है ना 300 ग्राम्स का वेट है। और आपके ना भाई का अब तक एक्सपीरियंस है, जितने भी है मैंने इस तरीके की स्ट्रिप वाले हेडबैंड वाले headphones review कर रहे हैं चैनल पर, सबका जो वेट है ना अबव 250 ग्राम्स ही मुझे देखने को मिला है, और इस वाले का ना 300 ग्राम्स के आसपास है। लेकिन भाई इसमें इन्होंने कंफर्ट इसको इतने अच्छे से बना रखा है ना, उसी के कारण है ना बिल्कुल ही मुझे हैवी मतलब लगा नहीं, महसूस नहीं हुआ। मैं इवन दो दो ढाई ढाई घंटे तो खुद स्ट्रीम कर रहा हूँ सेकंड चैनल पे डेली की डेली, पिछले छः दिनों से इसके थ्रू ही कर रहा हूँ, इसको यूज़ करके इसको पहन के कर रहा हूँ, तो यार मतलब वेट भूल जाओ, वेट महसूस नहीं होगा, बल्कि महसूस नहीं होगा, आराम से चार चार पाँच पाँच घंटे भी है ना कर पाओगे। कुशन्स की बात करूं तो सबसे पहले आप इसके ईयर कप्स देखो। इसके ईयर कप्स का जो साइज है ना, जो लेंथ और ब्रेड्थ है, लेंथ अराउंड 5.5 सेंटीमीटर के अराउंड है और जो ब्रेड्थ है ना वो अराउंड 3.5 सेंटीमीटर के अराउंड है। तो कानों में है ना, मतलब अगर आपके कान का साइज छोटा सा है तो एकदम अंदर घुस जाएंगे। मेरे तो यार कान का साइज फिर भी थोड़ा बड़ा है, फिर भी मुझे है ना कोई दिक्कत नहीं हुई है सच, क्योंकि कुशन है ना आप 10-15 दिन इसको पहनोगे थोड़े बहुत है ना खुलेंगे इसके, और सॉफ्ट है, स्पंजी है। सबसे अच्छी बात है ना इन headphones के मुझे यही लगी, कुशन है ना हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ की प्राइस रेंज में तो छोड़ो, दो हज़ार की प्राइस रेंज में भी ना काफ़ी सारी पॉपुलर जो ब्रांड्स हैं वो इस तरीके की इतनी अच्छी क्वालिटी के कुशन भाई नहीं दे रही है, कॉस्ट कटिंग करती है। यहाँ पर है ना ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज लगा, काफ़ी पोले पोले कुशन हैं। अगर मैं बात करूँ ईयर कप्स की तो ठीक है, मतलब पूरा 90 डिग्री तो स्विवल नहीं है कि आप अपने नेक पे रख के इस तरीके से इसको पूरा मोड़ के स्टाइल भी स्टाइल मार सके, थोड़ा रिलैक्स हो सके, वो वाली चीज़ तो नहीं है, लेकिन स्टिल देख सकते हो आप इतना ये मोड़ रहे हैं तो मतलब कानों में ना थोड़ा एडजस्ट करने के लिए इस तरीके से अच्छा महसूस होएगा, काफ़ी कंफर्टेबल महसूस होएगा। और इस तरीके से ऊपर नीचे बिल्कुल भी टिल्ट नहीं हो रहा है, लेकिन स्टिल भाई बहुत कंफर्टेबल है। कंफर्ट के मामले में ना आप में से मुझे पता है कोई शिकायत नहीं करेगा अगर इसको लेते हो तो। अगर मैं इसके हेडबैंड की बात करूँ तो देख सकते हो हेडबैंड है ना वैसे वाला नहीं है कि स्लाइड करके इसके ईयर कप्स को लेफ्ट वाले को पहले एडजस्ट करें फिर राइट वाले को एडजस्ट करें, सिंपल ऑटोमेटिक वाला स्ट्रैप है, अपने आप ही है ना इस तरीके से ऊपर नीचे ही होके आपके हेड के साइज के अकॉर्डिंग ऊपर बैठ जाएगा। और ये भी थोड़ी बहुत कुशनिंग उन्होंने दे रखी है, ठीक है, दिक्कत नहीं आएगी। और ये जो ऊपर मेटल की उन्होंने स्ट्रिप दे रखी है ना, ये भी ठीक है। प्राइस के हिसाब से है ना यार, मैं ज़बरदस्ती की मतलब कंप्लेंट नहीं करूँगा, हज़ार रुपये का मसाला यार, तो उसी के हिसाब से review करूँगा, उसी के हिसाब से अपनी जजमेंट दूंगा ना, तो बेस्ट रहेगा। अब मैं बात करूँ अगर इसकी वायर के बारे में तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है। मोबाइल के लिए क्या ये कंपेटेबल है आगे बताऊंगा, मोबाइल में भाई ने है ना टेस्ट किया इसको, अराउंड पाँच से छः फीट के आसपास की ना वायर की लेंथ हमें देखने को मिल जाएगी। और वायर की क्वालिटी है ना यार, ब्रेडेड वायर तो नहीं है, लेकिन स्टील में बोलूँगा वायर ठीक ठाक है, मतलब अच्छी मोटी तगड़ी वायर दी गई है, मतलब किसी को भाई मारना मूरना हो ना इससे पूरी बैंड बजा सकते हो। और है ना यार इस headphone का क्लैंपिंग फोर्स भी मुझे काफ़ी ठीक लगा, मतलब ऐसा नहीं कि एकदम से कानों को मतलब पूरा प्रेशराइज कर रहे हैं, समझ जाओ ज़्यादा फोर्स नहीं लग रहा, तो है ना ऐसा नहीं लगेगा ज़बरदस्ती ज़्यादा प्रेशर की वजह से कान वानों में दर्द होएगा। क्लैंपिंग फोर्स एकदम ठीक है। तो भाई सारी बातचीत हो गई, फटाफट से ना इसकी माइक की बातचीत कर लेते हैं और साउंड रिकॉर्डिंग क्वालिटी की बातचीत कर लेते हैं। माइक के बारे में आते हैं यार, देखो इसका माइक भाई इस तरीके से है ना, सबसे पहले अंदर बाहर अंदर बाहर आप कर सकते हो।
एक सेकंड में अप, एक सेकंड में down, up down up down up.
देखो यार ये सैमसंग का है ना मेरा S two one F E mobile है, ठीक है। मैंने इस ओ टी जी कनेक्टर की हेल्प से है ना इस headphone को इसके साथ में पेयर कर रखा है और मैं वॉइस रिकॉर्डिंग जो है ना कर रहा हूँ इसके माइक के थ्रू इस फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद में। फ़ोन में मैंने bgmi खेल के देखा, फ़ोन में भी है ना वैसे ठीक से साउंड आ रही थी एकदम क्लियरली, जो मतलब एक्सपीरियंस मोबाइल में पीसी में मिल रहा था लगभग वही एटी परसेंट एक्सपीरियंस है ना हमें मोबाइल में भी मिल रहा था। अगर आपकी मेन प्रेफरेंस लैपटॉप है, पीसी है और आप बस थोड़ा बहुत मोबाइल में गेमिंग करते हो तो आप इस headphone को डेफिनेटली मोबाइल में यूज़ कर सकते हो। हो सकता है कुछ कुछ मोबाइल्स में कुछ कंपेटिबिलिटी इश्यूज आपको देखने को मिल जाए, क्योंकि कंपनी ने कहीं मेंशन नहीं कर रखा और मैंने तो खाली अपने डिवाइस में टेस्ट किया है सैमसंग के एस टू वन एफ ई में, और आप देख सकते हो ग्राफ ये वॉइस का हाँ रिकॉर्ड हो रही है वॉइस। अभी एक बार आप ये साउंड सुनो। अभी आप जो साउंड सुन रहे हो ना वो इस माइक्रोफोन की मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इस मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद में काफ़ी ज़्यादा आपको बजिंग साउंड, हिसिंग साउंड आ रही होगी। दो रुपये की साउंड लगी भाई मुझे मोबाइल से कनेक्ट करने के बाद में। अब एक बार मैं फटाफट से स्विच करता हूँ अपने पीसी में और इस headphone को है ना उसमें कनेक्ट करता हूँ, जब कैसी वॉइस आती है आपको उसका भी थोड़ा आइडिया मिल जाएगा।
तो भाई अभी आप ये जो मेरी वॉइस सुन रहे हो ना, ये मैंने अपने पीसी में फिल्मोरा 12 है ना उसको ओपन करने के बाद इसकी वॉइस में कैप्चर कर रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी आपको है ना काफ़ी मेरे हिसाब से ठीक वॉइस सुनाई दे रही होगी। I don't know क्या इशू है मोबाइल में, काफ़ी ज़्यादा बजिंग साउंड आ रही थी। और इवन अगर मैं फिल्मोरा की बजाय ओडासिटी में इसको चला के वॉइस रिकॉर्ड करता हूँ तो वहाँ पे थोड़ा अलग एक्सपीरियंस मिल रहा है, थोड़ा हल्का बेकार एक्सपीरियंस मिल रहा है। और अगर मैं valorant में अपने टीममेट से बात करता हूँ तो यार सच में valorant टीममेट्स जो मेरे थे उनका फीडबैक ये था कि ऋषभ भाई दो रुपये की आवाज़ आ रही है, अच्छी नहीं आ रही। तो don't know कि क्या इशू है कि किसी किसी सॉफ्टवेयर में अच्छे से मतलब जो वॉइस है कैप्चर कर रहा है। अगर किसी गेम में हम डायरेक्ट अपने टीममेट से बात करते हैं तो वहाँ पे जो वॉइस है वो अच्छे से सिंक नहीं हो पा रही है, सिंक नहीं रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है। तो यार जो भी मतलब एक्सपीरियंस है ना मैंने एकदम सामने रख दिया आपके, दूध का दूध पानी का पानी कर दिया। तो अब बाकी आप देख लेना, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हो सकता है मेरी यूनिट का ना माइक थोड़ा सा डिफेक्टिव हो, और यूनिट में 90% मुझे ऐसी फील आ रही है कि ये इशू नहीं होगा। मेरी यूनिट में मुझे लग रहा है कि शायद थोड़ा माइक है ना लूज भी चल रहा है, तो हो सकता है वायर वगैरह थोड़ी लूज होने की वजह से है ना थोड़ा मामला गड़बड़ा गया हो। तो यार देख लेना आप।
और भाई इसकी वायर में है ना यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोलर हमें देखने को मिल जाता है, जहाँ से आप वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो। बेसिकली है ना इन्होंने स्लाइडर दिया है। वैसे सही बताऊँ ना यार मुझे अच्छा नहीं लगा यार, ये नाम नाम का दे दिया इन्होंने। आप देखो गुंजाइश कितनी दे रखी है यहाँ पर, या तो मतलब वॉल्यूम है ना बिल्कुल म्यूट हो जाएगी स्पीकर की, या मतलब फिफ्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट सीधा कम हो जाती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसको है ना नाम नाम का इन्होंने दे रखा है, आप सीधा मोबाइल के में अगर कनेक्ट करके खेलते हो या किसी भी डिवाइस के साथ में कनेक्ट करके खेलते हो तो सीधा है ना उसी में वॉल्यूम को एडजस्ट कर लेना। और यहाँ पर आरजीबी का एक डेडिकेटेड बटन दे रखा है, तो आरजीबी इसमें दी गई है भर भर के, काफ़ी सारे इफेक्ट्स हैं, fade in fade out effect है, कुछ स्पेक्ट्रा टाइप का भी इफेक्ट है जहाँ पे ना रेनबो इफेक्ट में बोल सकता हूँ, स्पेक्ट्रा ना बोलूँ तो। इस तरीके से आरजीबी जो है ना अलग अलग कलर मतलब सर्कुलर वे में मूव होते हैं। चार पांच कलर यहाँ पे दिए गए हैं, red green blue yellow sky blue. तो चलो भाई फाइनली है ना अब हम इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। यार यूजुअली जो गेमर्स होते हैं ना, gaming headphone है, तो उनकी है ना मुझे दो ही कमेंट रिसीव होती है वीडियोस के नीचे कि भाई एक तो बेस कैसा है और जो एनिमीज की डायरेक्शनल साउंड है कि एनिमी लेफ्ट से राइट में कब गया, एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में जंप कब लगाई या ऊपर खिड़की से नीचे कब कूदा, वो वाली जो पिन पॉइंट या डायरेक्शनल साउंड्स होती है वो क्लियरली आ भी रही है नहीं आ रही। तो यार देखो बेस है ना मुझे इसका एवरेज लगा, ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा थम्पिंग है, बहुत ज़्यादा पंची बेस है, बहुत ज़्यादा धूम धड़का कान के पर्दे वर्दे हिल जाएंगे, बेस ऐसा इसमें नहीं है, बिल्कुल फ्लैट बेस में बोलूँगा। आ, मतलब गेमिंग में है ना फ्लैट बेस ही ज़्यादा बढ़िया रहता है। अदरवाइज होता क्या, अगर मान लो किसी बंदे ने नेड फेंका, नेड फटा, एक्सप्लोजिव साउंड हुई, तो बेस अगर ज़्यादा हुआ तो धूम धड़क्का की वजह से है ना, मान लो उसी दौरान जस्ट उसी दौरान कोई बंदा साइड से मूवमेंट करके चला गया तो आपकी है ना फुटस्टेप की साउंड मिस हो जाएगी, सुनाई नहीं देगी उस बंदे की फुटस्टेप की साउंड। तो इसलिए है ना बेस है ना फ्लैट बेस अगर होता है gaming headphones में तो ज़्यादा बेटर रहता है, और वही कंपनी ने इसमें दे रखा है।
बात करूँ डायरेक्शनल साउंड की, तो भाई मैंने valorant इसमें ना मतलब पिछले 5-6 दिनों से खेल रहा हूँ। इवन जिस दिन मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ ना, उसके नेक्स्ट 3 दिन में मैं इसी headphone से है ना valorant में स्ट्रीम करने वाला हूँ। एकदम है ना मतलब पता लग जाता है कि एनिमी लेफ्ट से राइट में कब गया। valorant क्लोज कॉम्बैट गेम है, तो उसमें ना और अच्छे से मतलब मुझे पता लग गया कि इसकी जो साउंड है ना, डायरेक्शनल साउंड काफ़ी अच्छे से आती है। ऐसा नहीं कि नाम नाम का कंपनी ने लिख दिया डब्बे के ऊपर भाई 7.1 surround sound. सच में भाई जो डायरेक्शंस होती है ना सारी की सारी ऊपर नीचे आगे पीछे लेफ्ट राइट सेंटर वाली सब ये कवर कर लेता है, तो उसको लेकर के आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। ओवरऑल वन वर्ड में बोलूँ तो यार साउंड क्वालिटी एकदम इसकी झक्कास है। ये तो हो गई गेमिंग के पर्सपेक्टिव से बातचीत, gaming headphone है। अब मीडिया कंजम्पशन के पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूं कि अगर ये मूवीज वगैरह इसमें देखें, वीडियोस देखें यूट्यूब में, तो कैसा एक्सपीरियंस रहेगा। तो यार देखो बेस इसमें ना पंची नहीं है, फ्लैट बेस है, तो उसमें है ना हो सकता है आपको इतना अच्छा महसूस ना हो, इतनी अच्छी साउंड क्वालिटी फील ना हो। कैजुअल थोड़ा, अ, मीडिया कंजम्पशन करना है, मेन प्रायोरिटी अगर आपकी गेमिंग है तो ये आपके लिए बेस्ट है, बेफिक्र होकर के इसको ले सकते हो। माइक के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया, बस उसका थोड़ा सा आप देख लेना एक बार। और अगर आप चाहते हो इस headphone का इसी प्राइस रेंज के किसी और headphone के साथ में भाई कंपैरिजन वीडियो देखना, तो नीचे यार कमेंट कर देना, सारी कमेंट मैं रीड करता हूँ, आपको तो पता ही है अगर आप एक्टिव व्यूअर हो, रेगुलर व्यूअर हो। और भाई लाइक Subscribe नहीं किया तो यार कर देना, मेहनत लगती है वीडियो शूट करने में। मैं मिलता हूँ आपसे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।